आप सभी देख रहे हैं QNS TV की क्विक रिपोर्ट और मैं हूं आंचल मिस्कीन। हमारी जो अभी की क्विक रिपोर्ट है, ये सोपोर से आई एक खबर के बारे में है। खबर ये आई कि सोपोर में जो वहाँ के ट्रांसपोर्टर्स हैं, खास करके वहाँ के सूमो यूनियन से जुड़े जो ट्रांसपोर्टर्स हैं, उन्होंने प्रोटेस्ट जारी किया है। अब ये प्रोटेस्ट करने की वजह क्या बनी, स्ट्राइक की वजह क्या बनी? वजह बनी गवर्नमेंट का पास किया हुआ एक ऑर्डर। अब ये ऑर्डर ऐसा क्या था जिसकी वजह से इस तरह के सूमो यूनियन से जुड़े लोगों को प्रोटेस्ट करना पड़ा? बेसिकली एक रिव्यू मीटिंग के बाद हाल ही में एक ऑर्डर पास किया गया था कि ट्रैफिक को स्ट्रीमलाइन करने के लिए कुछ इलीगल सूमोज़ को सिटी में अकोमोडेट किया जाएगा ऑन रोड, ताकि जो लोग हैं उनकी रिक्वायरमेंट्स पूरी हो सके, किसी को ट्रैवल करने में प्रॉब्लम ना हो, कम्यूट करने में प्रॉब्लम ना हो। तो उसी चीज़ को स्ट्रीमलाइन करने के लिए जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड सूमोज़ हैं उसके साथ साथ इलीगल सूमोज़ को भी ऑन रोड अकोमोडेट किया जाएगा। इस तरीके का एक ऑर्डर पास हुआ था और जब ये ऑर्डर पास हुआ, इसी का ये इन टर्न जो एक रिएक्शन था वो इस तरीके का आया कि जो रजिस्टर्ड सूमो ड्राइवर्स थे, ओनर्स थे या जो इस यूनियन से जुड़े थे, उनको ये बात रास नहीं आई, जिसके रिएक्शन में ये देखने को मिला कि आज इन्होंने इस तरह से सोपोर में प्रोटेस्ट किया। और यहाँ इन ट्रांसपोर्टर्स की इस स्ट्राइक में यही एक डिमांड है कि जो इन्होंने इलीगल सूमोस को रोड पे अकोमोडेट करने का ऑर्डर पास किया है, उसे वापस रोल बैक किया जाए, इस ऑर्डर को वापस लिया जाए, क्योंकि उनका कहना ये है कि ये उनके साथ नाइंसाफ़ी है, इनजस्टिस है। If they are registered तो क्यों सड़कों पे रजिस्टर्ड व्हीकल्स नहीं होंगी, क्यों सड़कों पे इलीगल सूमोस को just for the sake of accommodation roll out किया जाएगा। तो इस तरह की जो एक फ्रिक्शन है वो इस टाइम पे uh, इस प्रोटेस्ट के थ्रू, इस स्ट्राइक के थ्रू देखने को मिली। इसी के साथ, इसी के अलावा जो एडिशनल डिप्टी कमिश्नर सोपोर परवेज़ सज्जाद जी हैं, उन्होंने एक न्यूज़ पोर्टल को ये बयान भी दिया कि वो इस ऑर्डर को रिवोक नहीं करेंगे, वो इस ऑर्डर को डेफिनेटली इम्प्लीमेंट करेंगे और इसके जो रिवोक होने के चांसेस है वो ना के बराबर है। तो अब यहाँ देखना ये है कि दोनों पक्षों में जो इस टाइम पे फ्रिक्शन चल रहा है ये आगे जाकर कहाँ रुकेगा, क्या ये ऑर्डर वाकई में इम्प्लीमेंट होगा या ये ऑर्डर रिवोक होगा, या ये देखना है कि क्या ये जो एक स्ट्राइक अभी चल रही है ये इनडेफिनिट स्ट्राइक बनकर रह जाएगी। अब ये पूरा एक इंसिडेंट किस तरीके का मोड़ लेगा ये आने वाले समय में ही पता चलेगा और जो खबर आएगी वो हम आप सभी के सामने लेकर ज़रूर हाजिर होंगे। तो फिलहाल दोस्तों, बाकी खबरों के लिए stay tuned to QNS TV. Bye bye.